हालो फ्रेंड वेलकुम बेक टॉप 3 वर्ट फ्रेंड आज मैं आपके शाद शेयर करने वाली हूं बेकार कत्रन से बहुते जादा कमाल का और अलग-अलग तरीकों से आप इस्तमाल कर पाया ऐसा ब्यूटिफुल आइडिया आपके पास अगर इस तरीके के सिलाई से बची है तो आप पुराने कपड़ का इस्तमाल कर सकते हैं कुरती है दुपट्टा है या फिर आपके पास सलवार है बैट सीट है और सब का आप यूज कर सकते हैं तो देखे मैंने एक पेपर से कट कर लिया है एक पीस 14 पाइफ 4 इंच का और अब यहां पर एक साइड से हम वन इ कर लिनी है तो इस तरीकी का एक शेप बन जाएगा अब इसे हमें कट कर लेना है यहां पर आप जिटनी लंबाई जादा रखना चाहते हैं उस हिसाब से यहां 14 इंच की जगह पर आप 15 या 16 भी ले सकते हैं अब इस तरीके से मैं एक शेप को रेडी कर लिया है अब जो कतर कर लोगी और इसे हमें कट कर लिया है तु बस आपको इसी तरीके से जू भी छूटे बड़ी कप्ड़े हें उन सब को लेना है यह पर धर क्य Schloss किसे हम स्प्ड़ों का इस्थ तरीके से हमें कर लीगि यह फर आप भटाब कर ना चाहते हैं तो इस तरीके सी भी कर सकते हैं जो सेम साइज के पीस थे उन सब को मैंने एक के उपर चार पांच या छे पीस आप रख दीजिए फर इसके उपर जो हमने पेपर से कट किया है उसे इस ट्राप्ट को रखेंगे मार्किंग करेंगे और फिर कट कर लेना है तो एक साथ ही जाधा पीस को कट कर सकते हैं यहां प पहले इस तरीके से कट कर लेना है फिर उसके कलर डीजाइन के हिसाब से हम उसे साइट करके रखेंगे और एक के उपर एक रखकर इस तरीके से सीधी सिलाई करनी है तो दोनों कल्यों की राइट साइड हमें अंदर की तरफ रखनी है और फिर सीधी सिलाई कर लेनी है और ए प्रोपिन की कटी हैं वाद आप पर आक को सीधी सिलाई करकि हम इसे ज्वाइंट कर लेंगे तो देखिए ये मैंने सिलाई कर ली है तो ये इस तरीके का एक सरकल के सेफ में ये रेडी हो चुका है अब यहां बीच के लिए हमें कपड़ा चाहिए तो उसका मिजरमेंट आपको इस तरीके से लेना है आपको इस तरीके से मार्क करेंगे देझे मार्क करेंगे buffalo कर लिया टो इस स्थारिक देने के बाद कापको प्रैप अब लिया के लिए घग्स करना है तो इस तरीके से एस बारब कर लिया है sharp तो आप अपनी पसंद्गी का यहां पर कोई भी अच्छा कपड़ा है इसे बीच में रखें या फिर प्लेन भी ले सकते हैं मैंने प्रिंटेड लिया है अब देखिए जो में पीछ था इसे हमने उल्टा रख दिया और इसके ऊपर यह कपड़ा लिया है इसे भी उल्टा सकते हैं या फिर पहले कच्छी सिलाई भी कर सकते हैं तो यह इस तरीके से अट्याज करने के बाद मैंने लिया है एक पुराना ब्लैंकेट इस तरीके का ब्लैंकेट अब हम कोई उस्तवाल नहीं करते हैं आप चाहें तो इसे डोनेट भी कर सकते हैं तो देखिए इस तरीक तो देखिए मैंने यहां पर फोम की जगह पर पूरा ना ब्लैंकेट यूज़ कर लिया है और नीचे अस्तर के लिए मैंने बैट सिट ली है आपके पास जो भी अवेलेबल है वो आप यूज़ कर सकते हैं अब इस तरीके से यहां पर पूरे राउंड में हम पिन लगा हैं तो यह अपनी जगह से हिले नहीं मसीन के ऊपर लेकर जाएंगे तो यह पूरा खराब हो जाएगा इसका जो सैटिंग है वो पूरा निकल जाएगा आपके पास पिन नहीं है अगर तो आप यहां पर कच्छे टांके लगा सकते हैं या तो फिर आप से अप्टी पिन का सिफौन का आपके पास तुपटा है शारी है या और कोई भी कपडा है अच्छी डिजाइन का कलर का वगूआ ले लीजे और इस तरह के से आपको क्रॉस में पटियां करनी है तो इस तरह के से देखें मैं फट्टियों को कट कर लियाँ अब इस तरह के सीलाए करके हम पट् रखकर इस तरीके से सुरू कर सकते हैं और पूरे round में हमें इस strip को attach कर लीना है और last में देखे जो हमने fold करके कपड़ा start किया था attach करना वहीं तक हम strip को ऊपर लेकर जाएंगे थोड़ा सा हमें overlap करना है extra strip को cut कर दिया है और इस तरीके से देखे मैंने यहाँ पर finish किया है पूरे में हमने इस तरीके से attach कर लिया अब इसे हम सीधा कर लेंगे और इस जो strip हमने attach कर रहे थी उसे हम उपर की तरफ लेकर आएंगे तो देखे इस तरीके से फिर हमें इसे एक बार fold करना है फिर एक बार यानिके double fold करना है और इसके उपर सिलाई करनी है तो पूरे round में इसी तरीके से हम double fold करते हुए इसे finish करेंगे यहाँ पर इस तरीके से सिलाई कर लेंगे तो बहुत ज़ादा अच्छे से यह हमारा पूरा बनकर रेडी हो जाएगा और इसका end आपको किस तरीके से करना है जो यह हमने strip यहाँ पर सुरू हो रहे थी और end हो रहे था वहाँ पर इस तरीके से अच्छे से आपको set कर लेना है अंदर वाली जो strip है पहले उसे आपको set करके रखना है उसके उपर दूसरी उपर वाली चीत होई उसे set करके इस तरीके से हम पूरे में सिलाई कर लेंगे तो देखे यह पूरा हमारा बनकर ready हो चुका है तो बहुत ही जादा सुन्दर यह बना है I hope आपको भी अच्छा लगा होगा इसमें आपको बिल्कुल भी खर्चा करने की ज़रत नहीं है बस आपको थोड़ा सा समय देना है और यह आपका प्यार आसा DIY बनकर ready हो जाएगा आपने online और market में देखे होंगे इस तरीके के piece काफी ज़्यादा costly मिलते हैं पर आप इसे एकदम zero cost में बिकार material का इस्तमाल करके बना सकते हैं आप इसे अगर बड़ा बनाना चाहते हैं तो इससे भी ज़्यादा बड़ा बना सकते हैं और हमेशा ये trend में भी रहते हैं तो आप दोस्तों आज का ये चोटा सा idea आपको बहुत पसंद आया होगा और आपके लिए ये वीडियो यूसफुल होगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है यूसफुल लगा है तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करना ज़ादा से ज़ादा शेयर करना ऐसे ही और यूसफुल वीडियो के साथ हम फिर मिलेंगे तब तक के लिए जाए भारत